नमस्कार दर्शक्मित्रों निर्मान नियूज नी विशेश रजुआत नियूज स्टोरी मां आप सवनू स्वागत छैने हूँ छू नताशा दर्शक्मित्रों आज आपने वात करवी छे जम्मु काश्मिर ना पुल्वा मा विध्यार्थियों अने सेना ना जवानों वच्चे फरिवार अथडामन नी घटना जे बनवा पामीशे अने पुल्वा मा सेना जवानों द्वारा जे रिते सर्ज ओपरेशन चाली रहो हतू त्यारे त्याना स्थानिक विध्यार्थियों द्वारा सेना पर पत्थर मारों करी कार्यवाही रोकवाना प्रयास कराया हता। झानिक विधयों दोरी झानिक विध्यार्थियों दौल्वपरेशना पर जाओरेशना पर करी बिते सर्ज क पामीशे सर्ज तो काश्मीर माजेर इतनी घटनाओ बनवा धई रही छेू तैमा एक महतवनी घटना एपन छे के पाकिस्तानी आतंकवादियो द्वारा बारमवार घूसन को रे धई रही छेू भारत tanta साइनीकों पर रहार हमलो पन धई रही छें अने आ हुमला मा पाकिस्तान औने आतंकियों सामे करवा मा आवेली कारेवाही संदर भे सेना द्वारा आजे प्रेस कॉन्फरेंस योजवा मा आवी हती या प्रेस कॉन्फरेंस जेमा मेजर जनरल अशोक नरूलाय जनाव्यू के आतंकियों सरहद पार करीने आवतार रोकवा म आवशे अने सेना जम्मु काश्मेर मां शांती इच्छे छे उँँ आपने जनावी देश के 20 और 21 तारीख ना जे सेना या ओपरेशन हाथ धर्यू होतू पाकिस्तान नी सेना उपर बॉम विस्फोर्ट करीने त्यानी तेमनी चोकियो ध्वस्त करवा मां आवी हती अने सेना आ वीडियो सामे आवे हो छे आजे पाकिस्तान उपर जे आ प्रहारो भारतिय सेना द्वारा कराया हता भारतिय सेना ये पाकिस्तान नी उँग पन हराम करी दिदी छे आ ब्लास्ट करीने अने सेना नो आ वीडियो सामे आवे हो छे अने आ साथे इच पाकिस्तान ने जड़ जडबा तोड जवाब आफम आवे होशे। जडबा आफम आवे होशे के आज रोज आ सेना नो वीडियो सामे आवे होशे। जडबा नशेरा सेक्टर में होआ है उसमें पाकिस्तान पोस्ट को नौकसान पुचाया गया है और जो इंफिल्ट्रेशन में सपोर्ट करते हैं। ये हमारे काउंटर टेर्रम स्टेटजी का एक हिस्सा है दन्यवाद। और आज भारतिय जवानों ने जिस धंग से पाकिस्तान की दुस्त की है वो जितनी सरहना करें उतनी कम होगी लेकिन देर आये दुरुस्ता आएं अबने रुकना अब किसी भी हाल में रुकना नहीं आगे जाना है हमको सुर्च रहे कि लाहुर पे भी तिरंगा ले रहाना ह So the action that he took was to save the lives of those people trapped inside that room who are going to be lynched if not protected and 900 people who are pelting stones because if he had gone there and there would have been exchange of fire then many people would have died. So this officer has done an excellent job. Let me clarify the principle of it. It is very easy to criticize him. Please understand that counter-insurgency operations are fought by young officers, captains and majors. There is no formal teaching for each and every situation that may occur because you cannot foresee such situations. जिस प्रकार से नवशेरा सेक्टर में उगरवादी जो पाकिस्तान धकेल रहा था उनको रोखते हुए पाकिस्तान की एक पोस्ट को तभा किया है बहादुरी से इसके लिए हम देश की सेना को मुबारक बात देते हैं. पिछले दो दिन में बीस और इकिस तारिख में तीन सेनिक वीरगती को प्राप्ट हुए नवगाउं सेक्टर में और चार उगरवादी जो पाकिस्तान से धकेले जा रहे थे उनको मार गिराया गया. सवाल ये है कि सेना तो इतनी बहादुरी से काम कर रही है, वीरगती को देते हुए भी घबराती नहीं, भारत मा की जै बोलते हुए अपने जजबे से लड़ रही है, पर देश की सरकार कहां है? देश की सरकार क्या कर रही है हमारी सेना की मदद के लिए? आए दिन पाकिस्तान उगरवादियों को बिठाए है, पूरे पाकिस्तान ओक्यूपाइड काश्मीर के अंदर कैम्प चला रहा है, प्रंतु सरकार सोई पड़ी है. कब जागेगी मोधी सरकार और कब कारवाही करेगी अंतराश्ट्रिय स्तर पर इतना दबाद दालेगी के पाकिस्तान ओक्यूपाइड काश्मीर के उगरवादी कैम्प खतम हो और आए दिन पाकिस्तान से धकेले जाने वाले उगरवादी बन हो ताकि हमारे सेनिकों को वीर गती नाप्राप्त करनी पड़े, मैं एक बार फिर हमारी सेना की बहादरी और उनके जजबे को नमन करते हैं। देखिए, ये बारत का अटैक नहीं, बारत अटैक करी रही है। आपने देखा है कि क्या हो रहा है। आज ऐसा हो रहा है कि अब जो इनके बंकर्स हैं, जहां ये आते हैं, जहां ये रहते हैं, जहां ये करते हैं, तो टाइम आ गया है कि अब इनको उड़ाना है। हमने बड़े अराम से इन से बोला था कि आप चले जाओ प्लीज चले जाओ कोई नहीं जाता आ जाते हैं और फिर उदर से फाइरिंग करते हैं तो अगर उनके फाइरिंग करते हैं और उदर आते हैं तो हम चुप बठे रहें ये तो बहुत अच्छा जो हो रहा है और नशार ताम आ गया है कि पाकिस्तान को भी ये होशानी चाहिए कि कश्मीर इनका नहीं है ये कहते हैं कश्मीर हमारा है कश्मीर हमारा है आप पाकिस्तान को नहीं समाल सकते तो कश्मीर को क्या आपने समालना है और उसके साथ आप देखना और कुछ क्या होना है उदर से आप देखना चीन का क्या होना है और जो स्टेट से साथ उदर क्या होना है तो पाकिस्तान तो मेरा ख्याल है अब मेरा ख्याल है दोस्ती कर ले और मैं तो ये भी कहता हूँ कि जितने हमारे भाई हैं, मुस्लमान हैं, यहां हैं, वो अगर जाना चाहते हैं पाकिस्तान तो हम उनको जरूर पुचा देंगे, पाकिस्तान चले जाएं बदला तो ले नहीं है अब बदला के बदला नहीं हम ले रहे हम कह रहे हैं इदर से जाओ ये हमारा है ये जो हम लड़ रहे हैं ये हमारा एरिया है ये आपने आके इदर बैठे हैं उस वकत हमें इतनी अजाज़त नहीं थी मैं भी उदर था जब था तो हम तो ठोक देते थे कोई नहीं आने देते थे ना बताते थे वो बंद हो गया अब आप देखो क्या हो गया आप देखो क्या हो रहा है पाकिस्तान में क्या हो रहा है पाकिस्तान जीएगा अभी के नहीं मरेगा आप देखे जैसे चल रहा है अब आप शुरू करता है कितनी देर तक हम बैठे रहे कि छुप हमारे जो जुवान हैं वो बिलकुल ट्यार हैं और बिलकुल अपने एक मिनिट के देरी में हम उनको उड़ा देते हैं जहां भी हैं वहां हम उड़ा देंगे ये नहीं और अगर ये ज्यादा कुछ करेंगे तो ये भी हो सकता है कि हिंदुस्तान में जो हमारे भाई दिया ना हमें ठुड़ा मार के इधर बेज दिया और वो पूरा ले लिया तो अब तो टाइम आ गया है कि ये देखो ये हमारा एरिया है आप तमीज से रहना है तो रहो अगर नहीं रहना है तो गोली मारेंगे तो जेरिते पाकिस्तान सामे भारत ना जवानों एबरबरता आचरवानों जे जड़बा तोड जवाब आफम आवयो शे ते हाल सरानिया शे ने जेरिते आपने जोयू के बधाज भारत ना जवानों नी हाल प्रशंसा ना पाथ पोखरी रहा शे परंथु जयरे अपने वाद करिये पाकिस्तान नी तो पाकिस्तान ला आतंक वादियों होई के पची पाकिस्तानी सेना द्वारा वारम वार घुसान खोरी ना प्रयास थता आवे आचे अगर ने आएक खुबज महत्वनों गंभीर बाबत बनी गई चे तेनू मुख्य कारणे चे के जे रिते पाकिस्तानी सेना द्वारा वारमवार हुमला करवा मा आवता होई चे अने ते उपरांत जयरे भारत ना सेना नी साथे भारत ना जवानों नी साथे बरबरता आचरव मा आवती होई चे ते एक दैनी घटना बनी गई हती थोड़ा दिवस अगावज अगटना ने अंजाम आपवा मा आवय ओ तो पाकिस्तान द्वारा अंजाम अपायो हतो अने 20 और 21 तारिखे जे अहुमला करवा भारत सेना ना द्वारा हुमला करवा अ कर आ पाकिस्तान नी सेना उपर आने तेनी चेक पोस्ट ध्वस्त कराई हती 10 हुमला थेया चे 20 सेकेंड मा आप जोईश कोछो टीवी स्क्रीन पर ना द्रशे उपर के कई रिते वारम वार 20 सेकेंड नी अंदर और 10 हुमला थेया चे अने ते हाल खुब जो सहरानिय बाबत बनी गई चे उतमने जन शेक ख चेंड रिते वार मा विदो कि मैंविदो कि पाकिस्तान उपर आ हुमला कराया चे नौसेरा सेक्टर मा आ उपरेशन हाध धर आयो थे racism नियंत्रं रेखा पर अमारू निशान छे तेऊ सेना नू द्वारा आ जान्वामनी रहे हुचि पाकिस्तान पोस्ट ने उड़ाविया नो सेनाई आ वीडियो आज रोज जाहेर करियो छे। पाकिस्तान पोस्ट ने उड़ावियो आवियो छे भारत द्वारते खुबज सरानिय चे। पोते पोताना वतन, पोताना परिवार नो विचार करिया वगर तेओ पोतानी भारत माताने ध्यानमा राखी ने पोतानी सरहद माटे लड़ता होई छे, पोताना देश माटे लड़ता होई छे। तेज देश ना साइनिक ने एक खुबज दैनिय परिस्तिती मा बरबरता आचरी ने तेना शव ने पाचो मुकलवा मा आवे छे जारे पाकिस्तान द्वारा कृत्य करवा मा आवियो हतु तेनो आजे बदलो लेवा मा आवियो छे अने खुबज सरहानिय बाबत आ सामे आवी तो जे रिते पाकिस्तान ना आर्मी चीफ द्वारा आ प्रेस कॉन्फरेंस योजवा मा आवियो हती जमा मेजर जनरल अशोक नरूलाई जनावियो हतु के आतंकियो सरहद पार करीने आवतार रोकवा मा आव छे अने सेना जम्मू काश्मिर मा शांती इच्छे छे ताजे तर्माज नौशेरा मा पाकिस्तानी सेना नी चोकियों ने नाश करवा मा आवियो हती हुँ आपने जनावी देश के आताजे तर्माज जे वाद थाई रही छे ते 20 अने 21 तारिक ना जे हमला था हता तेनी वाद करवा मा आवी रही छे अने सेना द्वारा पाकिस्ता नोको ने ठार करायाना समाचा अरहाल मड़ी रहा छे अने भारतिय सेना द्वारा प्रेस कॉन्फरेंस योजी ने आ समगर माहीती आपवम आवी छे सेना द्वारा निवेदन आपवम आवी छे के तेओ बौडर उपर शांती इच्छे छे जी हां सव कोई एवु जिचता होये छे के सेना जे बौडर उपर तेना छे तेओ शांती इच्छता होये छे परन्तु जे वारमवार पाकिस्तान द्वारा घुसन खोरी ना प्रयास थाये छे सीस्वायर नू लंगन करीने तेओ भारत नी सरहद पार करीने इडलेके पाकिस्तान भारत नी सरहद पार करीने भारत मा प्रवेशी ने भारत ना सैनीकोनी माथा वाढ़ी ने जता होये छे तो आंगेनी विशेश माहीती माटे अमारी साथे जुड़ाए गया चे जम्मु काश्मिर ना स्थानिक पत्रकार पंकज शर्मा जी तो पंकज बताइए कि किस तरह की ये जो सामना किया गया है भारत द्वारा ये खुबी बहुत ही सरहानिया है आप क्या कहेंगे इस बारे में लेकिन बातिये स्चाना के जवानों की यह मुस्तादी है कि जैसे ही हमारे जवानों की इस बात की बंप लगी इन पोस्टों में आनसंकी जो कुछित्र के लिए व sürटियार बैठे हैं बातिये स्ऺेमा में इन पोस्टों को तबाद किया है 10-2 का वीडियो है जिसे साइना ने खूर जारी क्याए है इस समय की बात किकी चाहिए हमारे ज़वानों का मनोबल का पेठी जयादा मदा Tusk Guard Kingdom और पूरी तरह से आपको बजादो कि पूरे जम्हु कश्मीर के अगर हम बात करें तो जम्हु कश्मीर ने है चेना और वियसेफ दोनों ही ये आंतंकियों की कोची घृती है कि बर्फबारी जो है वो पिगणने के साथ यांतंकी बाती सीमा में गुष्पाक करने का परयास करते हैं लेकिन हमार यह जवान जो है वो जिशेच पैस्याथ पठर है इन जो वीडियो आए है इस वीडियो के बाद ना को बदा-दू की बारतिय सहला की जवान हैं वह काफी ज़य धिया थूश्टियुक्त बददों को वादी बिधे बात है जो कि पूंच्छे मेंडर में जो हमारे जिवान जो जो बरबर्ता पाकिस्तान की उसे की गई थी हम कह सकते हैं कि हमने पाकिस्तान से उस बरबर्ता का बतला ले लिया है इन पोस्टों को तबा किया लिया है ये पोस्टिंग काफी ज़्यादा जो आपको बढ़ा दूँ इन पोस्टों से ही पाकिस्तान कियों से गुस्पैटियों को बारती सीमा में गुस्पैट करवाय जाता था लेकिन इन पोस्टों को हमारे सेना के जवानों ने निश्टवा नभूत कर दिया है और काफी ज़्यादा इस समय हमारे जवानों का जो मनोबल है वो काफी ज़्यादा बड़ा हुआ है कि पंकश्ष तो जिस सरे से आपने बोला कि यह अंले से बिलकुल हमारे सेना के जवानों का मनुशबळ बढ़ थारे मिलगद किया हम इसको सफेल स्फाइक का नाम दे सकते हैं क spouse ये स्प्राइक कर चाहिव दना मुटे से ये साथे कर गी ती वैसे ही कहीड कहीं है सज्डिकल स्ट्राइक टू इसको कह सकते क्या हम कि कि यह जुट सथी कर नाम बे सकते हैं कि पहले ही सरकार को से का घया का कि सही समय पर हम पाकिस्तान को नहीं की बाचा में उनको समझाइंगे और हमारे जो चैना पुरमोख तो बहुत भी बात को बोल चुके थे कि हम जो है बोल के नहीं काम करते हम सही समय आने पर जो है पाकिस्तान को उसी की बाच्छा में जवाब देंगे तो होए क्या सकते है कि यह सर्जिकल स्काइक तू है क्योंकि पाकिस्तान की जो आपको बदा दू की मुश्यारा सेक्टर है यहां पर बार्ती जवान की ओद से जो है पाकिस्तान की पोस्टं क跟大家 कि गया गया है काफी ज़्यादा नुक्सान है पाकिस्तान के लिए और हमारे लीए काफी ज़्यादा कुशी की बात है ऎंगे तो जिस मिल रही है कि अब वो शांती की सांस ले पाएंगे से जो पाकिस्तानी पोस्तों को तबा किया गय Hey इसके बाद लोगों कुछ लोगों से मेरी बाक्षित हुई है उन्तका एह कहना था कि हम इंटजार एकि सिर्भर गारकि बारत्रा की जाती है और अब बाकिस्तान की उसे पाकिस्तानी पोस्तों को तबा किया गया है हम काफी ज़्यादा खुश है लोगों ने ये भी कहा है कि पाकिस्तान जैसे ही अगर साइरिंग करता है तो इसी तरह के जो बाकिस्तान को चाहिए कि इसी तरह का जवाब है क्योंकि पाकिस्तान जो है वो बाक्षी से नहीं समझने वाला है लगातार पाकिस्तान की उसे ये कुछिश रहती है कि जम्मों कुछ ने कि अगर हम बात करें हमारे जो LOC का इलाका है यहाँ पर पाकिस्तान की उसे काफी ज़्यादा फाइनिक की जाती है मोटार पाकिस्तान की और से दागे जाते हैं पहले पाकिस्तान ये करता था कि हमारी जो चोगी है उनको टार्गेट करता था हमारे जवानों को टार्गेट करता था कि दुबारा इस तरह की हर्कत पाकिस्तान ना करें और आपको बदादें कि यह जो हर्कत जुड़े इसके लिए हम आपका बहुत-बहुत शुक्रियादा करते हैं तो जे रिते पंकज शर्मा जम्मु काश्मिर ना पत्रकार त्याना स्थानिक पत्रकारे जणावीू के कई रिते पाकिस्तान द्वारा पाकिस्तान उपर जे हाल फाइरिंग थायू छे वीस औने 21 तारिके जे आ बॉम धड़ाका करी ने तेमनी पोस्ट ने ध्वस्त करवा मा आवी छे तो हाल आ खुबज सरहानिय बाबत बनी गई छे अने जम्मु काश्मिर नी बॉर्डर उपर त्याना स्थानिक रहवासियो जे छे तेमने पन हाल राहत नो श्वास लिदो छे अने कहवाई रहू छे कि आ वर्तो घा छे भारत ना तरफ थी आ वर्तो घा थे रहो आ वर्ती कार्यवाही वर्तो घा थे रहो छे सेना नी कार्यवाही नो जड़बा तोड जवाब पाकिस्तान ने जड़बा तोड जवाब आफमा आवियो छे अंटी टैंक मिसाइल नो उप्योग करवा मा आवियो हतो आ कार्यवाही अंतर्गत अंटी टैंक मिसाइल नो उप्योग करी ने पाकिस्तान नी 10 चेक पोस्ट ध्वस करी देवा मा भी शे पाकिस्तान नी सेना ने भारत द्वारा करारो जवाब मले ओ छे जम्मुकाश्मिर ना नाउशेरा सेक्टर मा आउपरेशन हाद धरायो छे ने 20 सेकंड नो आज वीडियो प्रेस कॉन्फरेंस द्वारा जाहिर करायो छे जमा खेहवाई रूँ छे के 20 सेकंड नी अंतर्गत 10 हुमलाओ करवा मा आविया छे पाकिस्तान नी सेना ना पोस्ट ध्वस्त करी त्यार बाद आव वीडियो जाहिर करायो छे वी सने एक विस्तारिके आग कार्यवाही थाई हती जवाबी कार्यवाही कई शकाय करण के पाकिस्तान द्वारा वारंबार सीस्फायर नू लंगन करवा मा आवतू होई छे वारंब अपना देश माटे ने घणा जवानों घायल पण थता होई छे नमस्कार